तो hello guys welcome back to my channel. आज हम फिर से खेलने वाले GTA 5। तो जैसे कि आपने मेरी पुरानी वीडियो देखी थी तो आपको याद होगा कि भाई यार यहाँ पर मेरी जो अमांडा मेरी वाइफ है वो मुझे भाई यहाँ पर छोड़ के चली गई थी, क्योंकि यार उसकी गाड़ी यार काफ़ी ज़्यादा खराब हो गई थी। लेकिन यार उसे खुश करने के लिए भाई यहाँ पर मैं उसके लिए लाया था ब्रांड न्यू रेड रंग की कार, जो कि उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद थी। लेकिन उसके बाद भाई मुझे काम के सिलसिले में कहीं बाहर जाना पड़ गया था। लेकिन उसके बाद जैसे ही मैं घर पे आया तो मैंने क्या देखा कि यार जो गाड़ी मैंने अमांडा को गिफ्ट करने के लिए ली थी वो यार किसी ने ब्लास्ट कर दी थी। लेकिन यार शुक्र है भाई यहाँ पर यार मैंने अपने घर में सीसीटीवी वगैरह लगाए हुए, जिनकी मदद से भाई मैं चेक कर सकता था कि यार ये कारनामा किसने करा है। तो उसके बाद भाई यहाँ पर मैंने सीसीटीवी वीडियो में चेक करा तो भाई मुझे पता लगा कि यार ये कारनामा कोई नई गैंग है जिन्हें मैं जानता तक नहीं हूँ। लेकिन तब जाके मेरे को याद आया कि भाई लेस्टर भी यही बात कर रहा था कि यार हमारे टाउन में कुछ नई गैंग आई है जो कि काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, और वो यही काम कर रही है कि यार जो भी गैंग छोटी मोटी है वो उनको अपने साथ कर लेते हैं, और जो गैंग वाले नहीं मानते तो भाई वो उनको तुरंत के तुरंत खत्म कर देते हैं। साथ साथ यार जो थोड़े बड़े गैंग वाले हैं अगर वो उनके साथ हाथ नहीं मिलाते हैं तो वो क्या करते हैं भाई, वो यार उनको फाइनेंशियली कमजोर कर देते हैं, मतलब उनका बिजनेस वगैरह जिनसे वो पैसे वगैरह कमाते हैं वो सब वो खत्म कर देते हैं। और यार जिन gangs वालों के पास ना पैसे नहीं होते ना वो ऑटोमेटिकली कमजोर हो जाती है, क्योंकि यार हमारी जो gangs होते हैं उनके भी काफी ज्यादा खर्चे होते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि उनको वेपन वगैरह लेना पड़ेगा, या फिर कार वगैरह पार्टी वगैरह के लिए पैसे काफी ज्यादा खर्च होते हैं, या फिर किसी पॉलिटिशियन के साथ भाई आपको दोस्ती वगैरह बढ़ानी है तो आपको यार उनको काफी ज्यादा पैसा देना पड़ता है, तभी यार पॉलिटिशियन यार आपको अपना दोस्त मानते हैं। तो इसमें भाई काफी ज्यादा पैसा खर्च होता है। तो भाई यहाँ पर जो गैंग वगैरह तो उनके काफी ज्यादा पैसे लगते हैं। और जो नई गैंग आई है उनका यही मानना है कि भाई अगर यार हम पैसे से इनको कमजोर कर देंगे तो ऑटोमेटिकली इनके कनेक्शन कमजोर हो जाएंगे, और अगर इनके कनेक्शन कमजोर हो गए तो मतलब भाई इनको मारना काफी ज्यादा आसान होगा। बाकी भाई यहाँ पर हमारी जो सीसीटीवी की वीडियो थी उसको लेकर भाई मैं गया था लेस्टर के पास, ताकि यार मुझे कुछ यहाँ पर वो इन्फॉर्मेशन दे सके। और यहाँ पर लेस्टर ने क्या करा था भाई, जो यार दो बंदे मेरे घर पे आए थे मेरी गाड़ी को ब्लास्ट करने के लिए, उनकी फोटो को अपने डाटाबेस में पा दिया था और भाई उसको सर्च पे लगा दिया था, ताकि यार मेरे को पता लगे, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मिल सके कि भाई यार वो लोग कौन है। तो भाई यहाँ पर यार लेस्टर ने मुझे कहा था कि कम से कम भाई उसको सर्च होने में, इन्फॉर्मेशन मिलने में कम से कम एक से दो दिन लग जाएंगे, तो मेरे को थोड़ा वेट करना पड़ेगा। उसके बाद भाई यहाँ पर हम घर पे आ गए थे। बाकी भाई अब यहाँ पर एक दिन गुजर चुका है, तो अब हम जाएंगे लेस्टर के पास और देखेंगे उसे भाई क्या पता लगा है, क्योंकि हमारे घर में जब से हमला हुआ ना भाई तब से यार मेरे को यहाँ पर थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा, क्योंकि यार जो एक बार हमला कर सकते हैं वो मेरे घर में दोबारा भी हमला कर सकते हैं। अब उससे थोड़ा बहुत बचने के लिए भाई यहाँ पर मैंने चार बॉडीगार्ड को हायर करा है, ताकि भाई अगर यहाँ पर कोई भी दिक्कत हो कम से कम यार ये उनका मुकाबला कर सके या मुझे थोड़ा बहुत यहाँ पर प्रोटेक्ट कर सके, ठीक है। क्योंकि यार वो जो गैंग है ना मुझे जहाँ तक लगता है काफ़ी ज़्यादा खतरनाक गैंग है, तो यार मुझे उनको हल्के में नहीं लेना चाहिए, कि अगर मैं उनको हल्के में लूंगा ना तो भाई क्या पता भाई यहाँ पर मुझ पर काफ़ी ज़्यादा बड़ी मुसीबत आ सकती है। क्योंकि यार जैसे कि आपको पता है आपको अपने दुश्मन को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि अगले गैंग के बारे में हम कुछ भी नहीं कह सकते, क्योंकि हमें कुछ पता ही नहीं है। क्या पता भाई उन्होंने मेरी फील्डिंग कहाँ बिठाई हो। तो भैया मेरे को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा सावधान रहना पड़ेगा। फिलहाल भाई अभी हम जाने वाले लेस्टर के पास, ताकि यार हमें कुछ पता लगे कि यार उस गैंग के बारे में और उन दो लोगों के बारे में यार जो दो लोग आए थे और जिन्होंने मेरी गाड़ी फोड़ी थी, उनमें इतनी हिम्मत आई कहाँ से, मैं तो यही सोच के हैरान हूँ। या तो फिर उनके ऊपर किसी गैंग का हाथ होगा या फिर किसी पॉलिटिशियन का जिसका भाई अच्छा खासा यहाँ पर रुतबा है। नहीं तो भाई ऐसे कोई यार दिन दिहाड़े किसी के घर में जाके आरपीजी लॉन्चर से उसकी गाड़ी नहीं फोड़ता। ये बस वही कर सकते हैं भाई जिनको अच्छी खासी सपोर्ट है। और जहाँ तक मुझे लगता है भाई ये जो नई गैंग आई है ना, इनको पॉलिटिशियन के भी काफ़ी बढ़िया सपोर्ट होगी, तभी भाई यार इन्हें आज तक कोई पकड़ नहीं पाया है। पकड़ना तो दूर भाई किसी को पता तक नहीं है, किसी को ये तक नहीं पता है कि भाई इस गैंग का नाम क्या है और भाई इसमें कितने मेंबर है। अब जहाँ तक मुझे लगता है भाई यार इस गैंग को मुझे थोड़ा सीरियसली लेना पड़ेगा, क्योंकि जहाँ तक मुझे लगता है ना भाई ये वाली गैंग ना काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, क्योंकि जिस तरह इन्होंने भाई काम को अंजाम दिया ना, मतलब ऐसा लगा जैसे कि कोई हवा की तरह आया और हवा की तरह चला गया। क्योंकि जैसे कि आपने देखा होगा उसमें से भाई बंदा लॉन्चर लेके ऐसे निकला और मेरी गाड़ी को उसने ऐसे फोड़ा जैसे कि उसको पता है कि भाई कौन सी चीज़ कहाँ पर रखी गई है। इसका मतलब भाई उन्होंने यार इसकी काफ़ी ज़्यादा खतरनाक प्लानिंग कर रखी थी, उनको हर एक चीज़ पता था कौन सी चीज़ कहाँ पर रखी गई है। जैसे कि भाई वो वैन लेके आए, उन्होंने वैन को रोका और जो वैन है भाई वो मेरे गेट में जाके रुकी। इसका मतलब उनको ये भी पता था कि भाई उनको अपनी वैन को कितनी स्पीड में चलाना है, ना ही ज़्यादा तेज चलाना ना ही ज़्यादा धीरे चलाना है, इतना चलाना है कि वो एग्जैक्ट भाई गेट में जाके रुके ताकि भाई उनका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना हो। बाकी भाई जो दूसरा बंदा था भाई वो उतर के चेक कर रहा था कि कोई कहीं से देख तो नहीं रहा, और उसके बाद जैसे ही उसने भाई ब्लास्ट करा दूसरा बंदे ने फटाफट जाके भाई ड्राइविंग सीट में बैठ गया ताकि भाई बिल्कुल भी यहाँ पर टाइम वेस्ट ना हो। उसके बाद यहाँ पर लॉन्चर वाला बंदा भाई वैन में जाके बैठ गया था और इन्होंने कुछ ही सेकंड में भाई यहाँ पर काफी ज्यादा तबाही कर दी थी। मतलब भाई कहना पड़ेगा भाई उनका जो प्लान था ना वो काफी ज्यादा बढ़िया था, मतलब बिल्कुल भी चूक उन्होंने नहीं करी, एग्जैक्ट उन्हें पता था कहाँ पर क्या करना है। तो मतलब भाई यार वो लोग भी काफी ज्यादा खतरनाक होंगे। तभी मैं कह रहा हूँ क्या इन लोगों को ना ज्यादा हल्के में नहीं लेना है, क्योंकि अगर इनकी जगह कोई नौ सिखी होते ना तो भाई उनसे तो वैन भी ढंग से नहीं रुकती, लेकिन भाई इन्होंने हर काम परफेक्ट करा है तो भाई इनको तो मानना पड़ेगा। बाकी हम यार यहाँ पर चलते हैं अब लेस्टर के पास और देखते भाई यार यहाँ पर हमें वो क्या खबर देने वाला है। उम्मीद करता हूँ भाई यहाँ पर वो हमें अच्छी खबर सुनाए, क्योंकि यार मैं यहाँ पर भाई बुरी खबर सुनने के बिल्कुल भी मूड में नहीं हूँ कि पिछले दो तीन दिन से भाई मेरा जो दिमाग है ना एकदम ही खराब चल रहा है। पर चलो कोई बात नहीं यार, मुझे यहाँ पर लेस्टर पे पूरा भरोसा है कि यहाँ पर वो मुझे अच्छी खबर सुनाएगा। तो फटाफट से चलते हैं हम अपने लेस्टर भाई के पास। तो गाइस फाइनली भाई हम पहुंच गए लेस्टर भाई के पास और भाई यहाँ पर मैं ना काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि यार आज मुझे पता लग जाएगा कि यार वो दो लोग कौन है जिन्होंने भाई मेरे घर पे आके इतना बड़ा हंगामा करा और अभी उनकी लोकेशन कहाँ पर है। और भाई यहाँ पर मैं जाऊँगा और भाई उनको ना बहुत ही बुरी तरह मारूंगा। तो भाई फटाफट से यहाँ पर हम लेस्टर से बात कर लेते हैं, देखते हैं इसके पास यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। तो गाइज हमारी यहाँ पर लेस्टर से बात हो चुकी है और भाई यहाँ पर एक गुड न्यूज़ है और एक बैड न्यूज़ है।
बैड न्यूज़ ये है कि भाई यहाँ पर यार लेस्टर को बिल्कुल भी पता नहीं लगा कि ये वो लोग कौन थे और कहाँ से आए थे। लेकिन यहाँ पर गुड न्यूज़ ये है कि भाई यहाँ पर लेस्टर ने मुझे कहा कि अगर यार मैं थोड़ी सी मेहनत और थोड़ा सा रिस्क लेने के लिए तैयार हूँ तो भाई यार यहाँ पर यार लेस्टर मुझे बता देगा वो लोग कौन थे और अभी इस वक्त कहाँ पर हैं। और भाई यहाँ पर लेस्टर भाई ये भी कह रहे थे कि उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कोशिश करी इन लोग को ढूँढने की, अपने क्रिमिनल बेस्ड डाटा में ढूँढने की भी बहुत ज़्यादा कोशिश करी, लेकिन भाई इनके बारे में ना कुछ भी पता नहीं लगा। ऐसा लगा कि भाई ये लोग भूत है जो भाई कहीं से आ चुके हैं, ठीक है, क्योंकि उनके बारे में यहाँ पर कुछ भी इन्फॉर्मेशन नहीं मिली। और यहाँ पर लेस्टर ने हमें जो दूसरा तरीका बताया था जिससे भाई हम उन लोग को ढूंढ सकते हैं, वो ये है कि यार लॉस सैंटोस में हमारा जो पुलिस स्टेशन है, हमको उनके सिस्टम को hack करना पड़ेगा ताकि यार लेस्टर यार वहाँ से इन्फॉर्मेशन निकाल सके इन दोनों के बारे में। और लेस्टर को यहाँ पर पक्का यकीन है कि यार उनके रिकॉर्ड वहाँ पर ज़रूर होंगे, लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि भाई यहाँ पर कितना ज़्यादा रिस्क होने वाला है, क्योंकि अब पुलिस स्टेशन में जाके भाई उनके सिस्टम को hack करना ये कोई बच्चों का खेल नहीं है भाई, ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की होगा, क्योंकि अब पुलिस स्टेशन में ना काफ़ी ज़्यादा पुलिस वाले होते हैं जो कि भाई आप पे ना चौबीस घंटे निगरानी रखते रहते हैं कि आप वहाँ पर क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो। तो भाई यार ये ना काफ़ी ज़्यादा रिस्की होने वाला है। लेकिन भाई अगर यार मेरे को उन gangs के बारे में इन्फॉर्मेशन निकालना है तो भाई मेरे को ये काम करना पड़ेगा। यहाँ पर भाई मेरे को बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा है कि यार इस काम को मैं कैसे अंजाम दूंगा, क्योंकि यार इस काम में ना काफ़ी ज़्यादा रिस्क है। इसके अलावा अगर भाई यहाँ पर मुझे कहीं चोरी वगैरह करनी होती या फिर किसी को टपकाना होता ना, तो भाई वो काम मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा आसान होता। लेकिन भाई ये वाला काम तो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि भाई यहाँ पर यार मेरे को खुद पुलिस स्टेशन जाना पड़ेगा और भाई वहाँ पर चुपके से भाई उनके सिस्टम पे भाई hacking डिवाइस लगाना पड़ेगा बिना किसी के नज़रों पे आए, जो कि काफ़ी ज़्यादा यार रिस्की भरा हो सकता है। हालांकि पुलिस स्टेशन में काफ़ी ज़्यादा सीसीटीवी वगैरह होते हैं, लेकिन भाई यहाँ पर लेस्टर ने मुझे कह दिया कि उसका यहाँ पर सीसीटीवी में पूरा कंट्रोल है, तो भाई वहाँ पर यार वो मेरी फोटो को डिलीट कर देगा। तो यार अब मुझे भाई इस काम को अंजाम देना पड़ेगा अगर भाई यहाँ पर मेरे को यार उनको पकड़ना है। फिलहाल भैया हम जाने वाले Franklin के पास, तो फटाफट चलते हैं हम अपने Franklin के घर। और भाई यहाँ पे यार मेरे को एक बहुत बढ़िया आइडिया है जिसपे अगर हम चलेंगे ना तो भाई हम यार पुलिस स्टेशन के सिस्टम को ना इजीली hack कर लेंगे। फिलहाल भाई अब हम आ चुके हैं Franklin के घर की तरफ और भाई यहाँ पर मैं Franklin से बात कर लेता हूँ। इसको भाई यहाँ पर मैं पूरा प्लान समझा देता हूँ, क्योंकि अब Franklin का यहाँ पर ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है, इसके बिना भाई हम या इस प्लान में बिल्कुल भी सक्सेस नहीं हो पाएंगे। तो भाई यहाँ पर इसको मेरे को भाई पूरा का पूरा प्लान समझाना पड़ेगा ताकि यार ये प्लान मेरा बिल्कुल भी मिस्टेक ना हो। तो फटाफट से भाई यहाँ पर Franklin से मैं बात कर लेता हूँ और उसको मैं सब कुछ समझा देता हूँ। फिलहाल भाई अभी मैं जा रहा हूँ पुलिस स्टेशन की तरफ, वहां पर मैं अभी कुछ भी नहीं करने वाला हूँ। वहां पर बस जाके मैं चेक करूंगा कि कौन सा रूम कहां पर है, क्योंकि लेस्टर ने मुझे यहाँ पर साफ साफ कहा था कि यार मुझको यहाँ पर कुछ भी धूम धड़ाका करने की लोड़ नहीं है। लेस्टर ने मुझे बस एक पेन ड्राइव दी थी जिसको भाई मेरे को एक सिस्टम पे लगानी है, जिसके बाद भाई लेस्टर उनके सिस्टम को इजीली hack कर देगा। लेकिन यार वो जो सिस्टम है ना वो भाई कैप्टन के ऑफिस में रखा हुआ है, जो कि भाई काफी ज्यादा रिस्की होगा, क्योंकि यार कैप्टन के ऑफिस में कोई भी ऐसे नहीं जा सकता, वो काफी ज्यादा सिक्योर एरिया है। बाकी भाई यार यहाँ पर मेरे को एक और एक चीज का ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई यहाँ पर मेरे को निहत्था जाना पड़ेगा, मतलब भाई मेरे पास ना एक भी वेपन नहीं होना चाहिए, क्योंकि यार जैसे आप पुलिस स्टेशन में जाते हो ना और अगर आपके पास कोई वेपन है तो भाई उनके सेंसर डिटेक्ट कर लेते हैं और भाई वहाँ पर अलार्म बजना शुरू होता है। और मैं चाहता नहीं कि वहाँ का अलार्म बजे, अगर भाई वहाँ पर अलार्म बजा ना तो भाई उन लोगों को मेरे पे शक हो जाएगा, क्या पता वो मुझे गिरफ्तार ही कर ले या फिर मेरे को गोली भी मार सकते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा रिस्की होने वाला है।
इसलिए भाई यहाँ पर मैं अपने पास कोई भी वेपन वगैरह नहीं रखूंगा। और भाई यहाँ पर मैं ना ज़्यादा से ज़्यादा काम होने की कोशिश करूंगा ताकि किसी को भी मेरे पे शक ना होए, कि अगर किसी को शक भी हुआ ना तो भाई यार वो मेरे को यहाँ पर गिरफ्तार कर सकते हैं। तो भाई ये तो काफ़ी ज़्यादा रिस्की होने वाला है। साथ साथ भाई मैंने Franklin को कह दिया है कि भाई वो यहाँ पर लेस्टर के पास जाए और लेस्टर के पास एक चीज़ पड़ी है जो काफ़ी ज़्यादा जरूरी है इस मिशन के लिए, उसको ले ले और उसको चलाना सीख ले कि भाई उसको कैसे चलाया जाता है, क्योंकि यार वो चीज़ ना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है हमारे मिशन के लिए। अगर वो ना होना तो भाई हमारा मिशन तो सक्सेसफुल हो ही नहीं सकता। तो भैया Franklin को भाई यहाँ पर उस चीज़ को सीखना पड़ेगा चाहे जो मर्जी हो जाए, क्योंकि यार उसके बिना ना भाई हम यार इस मिशन को यार अंजाम दे ही नहीं सकते। फिलहाल भाई हम पहुंच गए यहाँ पर पुलिस स्टेशन की तरफ और भाई यहाँ पर ना काफ़ी ज़्यादा पुलिस वाले खड़े हैं। मुझे तो भाई अभी से यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है, क्योंकि अगर भाई इनको यहाँ पर हल्का सा भी हम पे शक हुआ ना तो भाई ये हम पे अभी के अभी गोली बरसा सकते हैं। फिलहाल भाई देखो यार कैसे यार ये सब लोग मेरे को देख रहे हैं। फिलहाल भाई यहाँ पर मैं यार जितना भाई काम होने की कोशिश करता हूँ ताकि यार इनको मेरे पे बिल्कुल भी शक ना हो। तो भाई हम चलते अंदर की तरफ और भाई यहाँ पर मुझे एक रूम को देखना है जिसमें भाई कैप्टन ऑफिस लिखा हुआ है। तो भाई वो रूम मेरे को यहाँ पर ढूंढना पड़ेगा। हालांकि भाई यहाँ पर लेस्टर ने मुझे बता दिया था कि वो रूम आपको ग्राउंड फ्लोर पे ही मिलेगा। फिलहाल भाई मुझे यहाँ पर अभी कोई भी यार ऐसा रूम दिखा नहीं। ओ भाई यहाँ पर मेरे को दिख गया, यहाँ पर देखो कैप्टन ऑफिस लिखा हुआ है और उसके अंदर भाई एक बंदा भी खड़ा हुआ है जो कि यार मुझे लगता है कि कैप्टन होगा। फिलहाल भाई हम यहाँ से फटाफट निकलते ताकि यार किसी को भी हम पे शक ना होए कि हम यहाँ पर जितनी देर खड़े रहेंगे ना लोगों को हम पे उतना शक होता जाएगा। तो फटाफट से भाई यहाँ से हम निकलते, अब हम जाने वाले लेस्टर के घर के तरफ, क्योंकि वहां पर Franklin हमारा वेट कर रहा होगा। और भाई हम यहाँ पे यार दोबारा से इस प्लान को डिस्कस करेंगे हम तीनों के बीच, ताकि भाई यहाँ पर बिल्कुल भी गलती ना हो, क्योंकि अगर यहाँ पर हल्की सी भी गलती हुई ना तो भाई हमें यहाँ पर काफी ज्यादा बड़ी पेनल्टी पड़ सकती है। तो भैया हमें यार इस प्लान को ना काफी अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा ताकि हमारी गलती से भी गलती ना हो। तो भाई फटाफट से चलते हैं हम अपने लेस्टर भाई के पास और बाकी का प्लान हम यार वहीं डिस्कस करते हैं। तो गाइस यहाँ पर हम लेस्टर के घर पहुंचने वाले और भाई यार यहाँ पर मेरे को Franklin ने फोन करा था कि यार वो लेस्टर के घर पे आ चुका है तो मैं भी वहाँ पर आ जाऊँ। तो भाई यार यहाँ पर मैंने भाई अपनी Franklin की गाड़ी देख ली है जो कि भाई बाहर खड़ी हुई है। इसका मतलब भाई अपना Franklin भी यहाँ पर आ चुका है और भाई इसकी गाड़ी देखो कितनी ज़्यादा खतरनाक है। हालांकि यार उसको भाई ये गाड़ी मैंने गिफ्ट करी थी, लेकिन भाई ये गाड़ी ना मेरे भी दिल के काफ़ी ज़्यादा क्लोज थी। पर चलो कोई बात नहीं यार, अब हम फोकस करते हैं अपने काम पे। मैं कहाँ की बात कहाँ ले गया था, तो चलो देख लेते हैं यार वो दोनों किधर है। तो भाई ये रहे वो दोनों, भाई दोनों लगता है भाई यहाँ पर काफी सीरियस बात कर रहे हैं। और जैसा कि आप देख रहे हो भाई यहाँ पर इन्होंने एक रिमोट कंट्रोल कार रखी हुई है जिसके ऊपर भाई इन्होंने भाई टाइमिंग बम रखा हुआ है। अब भाई यहाँ पर जो प्लान है ना वो काफी ज्यादा खतरनाक होने वाला है। तो धीरे धीरे करके भाई मैं आपको यार पूरा प्लान समझा दूंगा। फिलहाल भाई यहाँ पर मैं इन दोनों से बात कर लेता हूँ ताकि इन सबको भाई मेरा प्लान समझ में आ सके। तो भाई यहाँ पर हम तीनों की आपस में बात हो चुकी है और भाई यहाँ पर हम तीनों को अपना अपना रोल समझ में आ गया है। तो चलो मैं भी आपको अपना प्लान समझा देता हूँ, लेकिन भाई यार ये वाला प्लान ना आप सीक्रेट रखना, किसी को बताना मत, कि अगर भाई आपने किसी को बताया ना तो भाई यार यहाँ पर भाई मेरे पे काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। तो भाई सबसे पहले हम बात करते हैं Franklin के रोल की। अब Franklin का यहाँ पर क्या काम है कि भाई सबसे पहले तो भाई वो पुलिस स्टेशन के बाहर खड़ा होगा और उसके पास होगा भाई रिमोट कंट्रोल वाली कार जिसमें भाई हमने फिक्स कर रखा है टाइम बम को।
उसके बाद Franklin को अपनी रिमोट कंट्रोल कार को भाई किसी पास खड़े पुलिस वाली कार से भाई उसको टकराना पड़ेगा। और जैसी रिमोट कंट्रोल वाली कार भाई पुलिस वाली कार से टकराएगी तो भाई वहाँ पर होगा बहुत बड़ा धमाका, जिससे सभी पुलिस वालों का ध्यान उस धमाके की तरफ़ खिंच जाएगा। और इसी का मुझे यहाँ पर फ़ायदा उठाना है। जब भाई उनका सबका ध्यान भाई उस धमाके की तरफ़ होगा, मुझे चुपचाप जाना है और भाई यार अपने पेन ड्राइव को उस सिस्टम पे लगाना है। बस इतना मेरा यहाँ पर काम खत्म हो जाएगा। इसके बाद बारी आएगी हमारे लेस्टर भाई की, और भाई जैसी पेन ड्राइव इंस्टॉल होगी उसके बाद भाई फटाफट से हमारा लेस्टर भाई भाई उस सिस्टम को hack करना शुरू कर देगा। और जैसे यहाँ पर सिस्टम hack होगा उसके बाद भाई हम यहाँ पर ना किसी की भी इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं बैठे बैठे। हालांकि यार प्लान तो अभी मुझे काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़िया लग रहा है, लेकिन भाई जब हम इस प्लान पे काम करेंगे ना तब जाके पता लगेगा भाई ये प्लान सही में काम करता है कि नहीं। तो गाइस यहाँ पर मुझे Franklin ने फ़ोन कर दिया कि यार वो पुलिस स्टेशन के बाहर खड़ा हुआ है और वो मेरा वेट कर रहा है। तो फटाफट से यार हम भी चलते हैं पुलिस स्टेशन की तरफ। यहाँ पर भाई यार हम दोनों एक ही गाड़ी में इसलिए नहीं गए थे ताकि यार यहाँ पर पुलिस वालों को शक ना हो, तभी यार मैंने उसको पहले भेज दिया था और मैं यहाँ पर थोड़ी देर बाद जा रहा हूँ ताकि पुलिस को बिल्कुल भी यहाँ पर शक ना हो कि यार हम दोनों यहाँ पर मिले हुए। तो गाइस फाइनली हम पहुंच गए पुलिस स्टेशन की तरफ और अब मेरे ख्याल से आ गया Franklin खड़ा हुआ है और साथ साथ भाई वहाँ पर यार रिमोट कंट्रोल वाली कार भी खड़ी हुई है। तो भाई साइड में यार हम अपनी कार को यहाँ पर लगा लेते हैं। और भाई यहाँ पर मैंने Franklin को साफ साफ बोला हुआ है कि भाई जैसे ही मैं आऊँगा तूने उसी टाइम धमाका नहीं करना है, तूने वेट करना है मेरे इशारे का। जैसे मैं तुझे यहाँ पर इशारा दूंगा उसके बाद भाई यहाँ पर तूने ब्लास्ट कर देना है। कहीं भाई यहाँ पर पुलिस वाले को शक ना हो जाए कि जैसे ही भाई यहाँ पर मैं पुलिस स्टेशन गया था उसी टाइम यहाँ पर धमाका हो गया था, तो उनको ये लगे कि नहीं यार ये बंदा यहाँ पर ऐसी कुछ इंक्वायरी वगैरह करने आया था और उसी इंक्वायरी के बीच भाई यहाँ पर धमाका हो गया, तो भाई उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है। बाकी भाई यहाँ पर Franklin को मैंने एक और एक बात बोली है कि जैसे यहाँ पर धमाका होगा तो देखो भाई यहाँ पर मेरी फिक्र नहीं करनी है, तेरे को भाई यहाँ से निकल जाना है अपने घर की तरफ, तेरे को भाई यहाँ पर ना लेस्टर के घर नहीं जाना है, तेरे को यहाँ पर जाना अपने घर की तरफ, ताकि यहाँ पर किसी भी पुलिस वाले को हम दोनों के ऊपर शक ना हो। तो गाइस फाइनली भाई यहाँ पर मैंने Franklin को इशारा कर दिया है और जैसा कि आप देख रहे हो भाई यहाँ पर हमारी जो कार है वो धीरे धीरे बढ़ रही है पुलिस वाली कार की तरफ, लेकिन भाई यहाँ पर किसी को कुछ भी पता नहीं लग रहा है। और भाई यहाँ पर ब्लास्ट हो चुका है, तो अब भाई यहाँ पर ज्यादातर लोगों का ध्यान है उस ब्लास्ट की तरफ है और ये मेरे पास सबसे बढ़िया मौका अंदर जाने का। अगर मैं अभी अंदर नहीं गया तो भाई मैं कभी भी नहीं जा पाऊंगा, क्योंकि हम बार बार यहाँ पर ब्लास्ट नहीं कर सकते। हालांकि भाई यहाँ पर मुझे एक दो पुलिस वाले देख रहे, पर चलो कोई बात नहीं, हम फटाफट चलते भाई कैप्टन ऑफिस के अंदर। और भाई यहाँ पर कोई भी ऑफिसर वगैरह नहीं है, तो भाई यहाँ पर तो भाई मेरा काम और ज्यादा आसान हो गया। तो फटाफट से भाई यार हम इनके सिस्टम में अपनी पेन ड्राइव को लगाते। तो गाइस फाइनली भाई यहाँ पर हमने पेन ड्राइव को लगा दिया है। अब यार मेरे ख्याल से भाई लेस्टर ने इसको hack करना शुरू कर दिया होगा। अब भाई यहाँ से मुझे बाहर निकलना पड़ेगा, लेकिन भाई यहाँ पर मुझे ध्यान रखना है कि यहाँ पर मुझे ज़्यादा तेज नहीं भागना है, कि अगर भाई यहाँ पर मैं थोड़ा भी सस्पिशियस हुआ तो भाई इन लोगों को मेरे पे शक हो जाएगा। लेकिन भाई यहाँ पर मैं जरूर देखना चाहूंगा कि यहाँ पर कितनी ज़्यादा तबाही हो चुकी है। भाई यहाँ पर आप देख रहे हो भाई कितनी ज़्यादा तबाही हमने कर दी है। तो फटाफट भाई यहाँ से हम निकलते नहीं तो भाई इन लोगों को हम पे शक हो जाएगा और भाई ये हमसे पूछताछ करनी शुरू कर देंगे, और ऐसा मैं यहाँ पर नहीं चाहता हूँ। तो फटाफट भाई यहाँ से मैं जितनी जल्दी हो सके यहाँ से निकलता हूँ ताकि यार इन लोग को भाई मेरे पे बिल्कुल भी शक ना हो। मेरे ख्याल से ज़्यादा मुझे लगता है कि इन लोग का मेरे पे बिल्कुल भी शक नहीं हुआ है, पर भाई यहाँ पर मुझे सेफ्टी के लिए भाई यहाँ पर अपनी गाड़ी को जितना तेज हो सके भाई भगाना पड़ेगा। और भाई यहाँ पर अगर उनको मेरे पे शक होगा भी ना तो उनको ये लगे कि भाई उन्होंने भाई मेरे को पकड़ने का चांस मिस कर दिया है। बाकी भाई यहाँ पर मैं पता है क्या सोच रहा हूँ, यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि यहाँ पर मुझे गाड़ी भगाने की लोड नहीं है, यहाँ पर छोटी सी एक जगह भाई वहाँ पर मैं जाके छुप जाता हूँ थोड़ी देर के लिए, जब तक यार ये मामला थोड़ा यहाँ पर शांत नहीं हो जाता है। तो गाइस फाइनली भाई यहाँ पर यार थोड़ा माहौल शांत हो चुका है। तो भाई अब यहाँ पर वक्त आ चुका है अपने लेस्टर भाई के पास जाने का। और भाई यहाँ पर मुझे लगा नहीं था कि यार उस छोटे बम से इतना बड़ा धमाका होगा। हालांकि यार उस धमाके में किसी की जान नहीं गई, पर सही में भाई वो धमाका ना काफ़ी ज़्यादा बड़ा था। मुझे लगा नहीं था वो छोटा सा बम इतना ज़्यादा धमाका कर पाएगा, लेकिन भाई वहाँ पर उसने ना तीन पुलिस वाली गाड़ी को जला दिया था। तो आप खुद अंदाजा लगा लो कि यार वो बम कितना ज़्यादा खतरनाक था। मुझे लगा नहीं था सही में भाई वो बम इतना ज़्यादा खतरनाक होगा, पर शुक्र है भाई यार उस बम की वजह से यहाँ पर किसी की जान नहीं गई, क्योंकि मैं फालतू में नहीं चाहता था कि यार हमारे इस छोटे से मिशन के लिए भाई किसी की यहाँ पर जान तक चली जाए। फिलहाल भाई हम फटाफट चलते हैं लेस्टर भाई के पास और देखते हैं लेस्टर भाई हमें यहाँ पर क्या इन्फॉर्मेशन देता है उनके बारे में। और अगर यार ये प्लान सही में काम ना कराना तो भाई यहाँ पर मेरा तो भाई यहाँ पर दिमाग खराब हो जाएगा कि यार यहाँ पर इस प्लान को करने में ना मेरे को काफ़ी ज़्यादा भाई मेहनत लग गई है। तो फटाफट चलते हैं हमारे लेस्टर भाई के पास, अब वो ही बताएगा कि यार ये प्लान यहाँ पर हमारे लिए फ़ायदेमंद हुआ या नहीं हुआ। तो गाइस यहाँ पर मेरी लेस्टर से बात हो चुकी है और भाई यहाँ पर लेस्टर ने मेरा मूड तो बिल्कुल ही खराब कर दिया है। अब यहाँ पर लेस्टर क्या कर रहा है कि भाई जैसे यार वो पुलिस स्टेशन के सिस्टम को hack कर रहा था, उल्टा भाई लेस्टर के सिस्टम को किसी ने hack कर लिया और लेस्टर की लोकेशन भाई पुलिस वाले को दे दी और पुलिस वाले आ रहे भाई उसको पकड़ने के लिए। तो भाई लेस्टर मुझे कह रहा है कि फटाफट से भाई हमको यहाँ से भागना पड़ेगा ताकि पुलिस वाले कहीं लेस्टर को गिरफ्तार ना कर ले। ओ माय गॉड भाई यहाँ पर यार मेरी एक टेंशन खत्म हुई नहीं कि यहाँ पर दूसरी टेंशन शुरू हो गई है। तो फटाफट से लेस्टर भाई गाड़ी में बैठ जाए क्योंकि हमको यहाँ पर फटाफट जाना पड़ेगा, कहीं तेरे चक्कर में भाई पुलिस वाले मेरे को भी यहाँ पर पकड़ के ना ले जाए। तो फटाफट भाई यहाँ से हम निकलते हैं। और भाई जैसे कि आप देख लो भाई यहाँ पर एक पुलिस वाला भाई लेस्टर के घर की तरफ जा रहा है। तो भाई यहाँ पर मेरे ख्याल से हमने काफी बड़ा पंगा ले लिया है। और भाई यहाँ पर दूसरा बाइक वाला भी लेस्टर की तरफ जा रहा है और ये तीसरे बाइक वाला भाई यहाँ पर मतलब भाई हम तीन बारी बचे, उनका भी पूरा फोकस भाई लेस्टर के घर पे जाने का है, तभी शायद हम यहाँ से बच के निकल पाए। बाकी भाई यहाँ पर मैंने लेस्टर से बात कर ली है, लेकिन भाई यहाँ पर लेस्टर को बिल्कुल भी यकीन नहीं हो रहा है कि यार उसकी लोकेशन किस तरह hack कर ली किसी ने, क्योंकि यार जैसे कि आप सब लोग को पता है कि भाई लेस्टर कितना बड़ा हैकर है, उससे बड़ा हैकर मैंने आज तक कहीं नहीं देखा है, लेकिन आज उसकी भी लोकेशन किसी ने hack कर ली। तो मतलब तो भाई ये तो भाई एकदम ही गजब हो गया। पर भाई यहाँ पर अब यार मुसीबत काफी ज्यादा बढ़ गई है। एक तो वो गुमनाम गैंग वाले जो हमारी जान के पीछे पड़े हुए, अब ऊपर से भाई ये पुलिस भी हमारे पीछे पड़ गई है। लेकिन अभी भी हम यहाँ पर बच सकते हैं क्योंकि यहाँ पर पुलिस वाले को खाली लेस्टर पे शक है, उसको यार मेरे पे या फिर Franklin में दोनों में से किसी में भी शक नहीं है, उसको बस यहाँ पर लेस्टर पे शक है। लेकिन भाई हमको यहाँ पर लेस्टर को बचा के रखना पड़ेगा, इसको कुछ दिन के लिए अंडरग्राउंड करना पड़ेगा ताकि भाई यहाँ पर यार उसको कोई भी पकड़ ना पाए। और तब तक भाई हम यार देखते हैं यार हम इस चीज से कैसे छुटकारा ले सकते हैं। तो भाई फटाफट चलते हैं हम अपने घर की तरफ और भाई वहां पर हम आराम से बैठ के सोचेंगे कि हम इस चीज से कैसे बच सकते हैं, क्योंकि यार ये छोटी मोटी प्रॉब्लम नहीं है। अब तो भाई पुलिस भी आपके पीछे पड़ गई है, तो मतलब ये काफी बड़ी प्रॉब्लम बन गई है। लेकिन चलो कोई बात नहीं यार, हम सीधा घर जाते हैं और घर जाके यार इसके बारे में सोचते हैं कि हम इससे कैसे बच सकते हैं। तो गाइस फाइनली हम पहुंच गए अपने घर की तरफ। अब जाके मेरी जान में जान आए भाई, अब जाके मुझे थोड़ा सेफ महसूस हो रहा है।
बाकी भाई यहाँ पर मैं सोच रहा हूँ कि यार यहाँ पर मैं अपने बॉडीगार्ड से बात कर लेता हूँ कि भाई अगर उनको यहाँ पर भाई कोई भी पुलिस वाली गाड़ी दिखे या पुलिस वाला कोई भी बंदा दिखे तो भाई सबसे पहले भाई वो मुझे यहाँ पर इत्तला कर दे ताकि यार मैं यहाँ पर थोड़ा प्रिपेयर्ड वगैरह हो सकूँ।
Yeah, it was a tough day at the office. Thanks for asking.
बाकी भाई यहाँ पर हमारा लेस्टर भाई अभी तक शौक में है कि यार उसको खुद को यकीन नहीं हो रहा कि उसकी लोकेशन कैसे किसी ने hack कर ली। तो मेरे ख्याल से यार आज के लिए इतना काफ़ी होगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कर देना, कमेंट कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। और जो मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे या सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना मत भूलना। मिलता आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।